हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वेट लॉस के लिए कुछ इजी से आसन। वो मैंने उनके नाम भी लिख रखे हैं और साथ में है वो सारे ही आसन। देखो आप, मैंने ना इसमें आपको बारह आसन करके दिखाए हैं। आप इनमें से जो भी आपका मन करे, अगर डेली पांच आसन भी कर लेते हो तो हमारा वेट लॉस जल्दी हो जाता है। जो भी इसमें आपको इजी लगे ना वो ही कर सकते हो। ये नहीं है कि भाई ये कंपलसरी है वो कंपलसरी है, जिसके जो भी वश का है वो ही करें। ये है हलासन, यह अर्धचक्रासन, ये बिल्कुल इजी है, बिल्कुल सिंपल है, आप जैसे भी चाहो कर सकते हो। और बिल्कुल आसान आसान से आसन मैंने आप लोगों को बताए हैं वेट लॉस के लिए। आप इसमें से कोई भी फाइव कर सकते हो और डेली अपने लिए टाइम निकालना चाहिए, जो आपको इजी लगे वो ही करो। बिल्कुल इजी आसन है। उत्तम पदासन, ये बिल्कुल इजी है, हमें दीवार के सहारे लग के फिर भी कर सकते हो। अगर आप चाहो तो दीवार का साथ ले सकते हो, नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हो ऊपर पैर करके ऐसे, एक बारी वो पैर, एक बारी दूसरा पैर, राइट लेफ्ट, बिल्कुल इजी हैं। ये है पार्श्वकोण आसन, बिल्कुल इजी हैं और हमें योगासन है अपने जीवन में ज़रूर अपनाने चाहिए। बिल्कुल इजी इजी से आसन हैं, हमें हमारे शरीर को निरोग रखने के लिए आसन हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। तो भाई कोई बंदा एक्सरसाइज कर सकता है, कोई एक्सरसाइज नहीं कर सकता, वो आसन भी कर सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैं तो कभी कुछ कभी कुछ, जो भी हमारा मन, मतलब एक्सरसाइज करनी है हमें आधा घंटा, जो भी आपको मन करे ना वो ही करें। यह है गोमुख आसन। स्टार्टिंग में नहीं होते हैं, लेकिन हम धीरे धीरे अगर डेली करने लग जाते हैं ना तो हमसे हर आसन हो जाता है। ये नहीं है कि भाई ये नहीं होगा वो नहीं होगा। ये वीरभद्र आसन, इस आसन को तो बड़े बूढ़े कोई भी कर सकता है, बिल्कुल इजी हैं। हमें अपने रूटीन में ज़रूर अपनाने चाहिए भाई सभी आसन।
ये है जानु शीर्षासन। बिल्कुल इजी इजी आसन लेकर आई हूँ मैं आज आपके लिए, तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना। और जिसको भी मेरी वीडियो अच्छी लगे please like comment and subscribe ज़रूर करके जाना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आप लोगों को मेरे आसन कैसे लगे। मैंने आपको ये बारह आसन करके दिखाए हैं, लेकिन आप इसमें से चूज कर सकते हैं जो भी आपको इजी लगे। एक दो इसमें टफ भी हैं, लेकिन वैसे ज़्यादातर इजी हैं। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको कैसे लगे। Thank you जिसने मेरी वीडियो देखी है उसके लिए प्लीज़, और फुल वॉच के साथ देखना। Thank you.